Hello everyone, welcome to Anthroatma. तो आज के इस लेक्चर में हम लोग थियरीज को स्टार्ट कर रहे हैं और जो मैंने पहले Neoevolutionism के ऊपर वीडियोस डाले उनको मैं री अपलोड कर दूंगा क्योंकि उनमें साउंड का बहुत प्रॉब्लम था। तो अभी हम लोग जो पहला स्कूल है Classicalevolutionism, या जिसको सिंपली Classicalevolutionism भी बोलते हैं या नाइनटीन्थ सेंचुरी एवोल्यूशनिज्म भी बोलते हैं, हम वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने क्या किया है ना, ये मैंने कुछ मैंने आंसर लिखा था, तो मैंने सोचा कि हम लोग अगर क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में पढ़ेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि मेंस में टाइम बहुत कम है। तो I hope आप लोगों को मैं इससे समझा पाऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। देखिए जब भी जब भी Classicalevolutionism के ऊपर क्वेश्चन आता है और उसमें सिर्फ उसने इतना दिया है कि critically evaluate the nineteenth century evolutionism, मतलब इसमें उसने एक स्पेसिफिक एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अप्रोच के बारे में नहीं पूछा है, तो इसमें आपको तीनों एंथ्रोपोलॉजिस्ट के बारे में मेंशन करना पड़ेगा जो कि आपके सिलेबस में है, जो कि है EBTylor, LHMorgan और JamesFrazer. आपको इन तीनों के, इन तीनों का एसेंस बताना पड़ेगा कि इन्होंने क्या थियरी प्रपोज की थी Classicalevolutionism के अंदर और इनके क्या क्रिटिसिज्म थे, क्योंकि क्वेश्चन है क्रिटिकली इवेलुएट। ये पहले प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। अब देखिए Classicalevolutionism की बात करें तो classical evolutionist were of the view that discrete characteristic like culture can be explained with the reconstruction of cultural histories. अब देखिए इनका मानना ये था, पहली चीज तो ये है कि क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट की हम लोग बात करें तो ये तो आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ Neoevolutionism वाले वीडियो में कि चार्ल्स डार्विन जो थे इन्होंने अराउंड 1859 में बायोलॉजिकल एवोल्यूशन की थ्योरी दी थी, जिससे इंस्पायर्ड होके हर्बर्ट स्पेंसर ने सोशल एवोल्यूशन की थ्योरी दी और फर्दर उनसे इंस्पायर्ड होके जो EBTylor है, EBTylor की हम बात करें तो उन्होंने फिर Classicalevolutionism की शुरुआत की थी। तो देखिए इसमें दिया हुआ है classical evolutionism were of the view that discrete characteristic like culture, culture को वो एक डिस्क्रीट कैरेक्टरिस्टिक मान रहे हैं, मतलब कल्चर एक सिंगल एंटिटी नहीं है, कल्चर जो है एक डिस्क्रीट कैरेक्टरिस्टिक है, मतलब कल्चर के अंदर आपको वेरियस एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे। तो क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट का मानना था कि अगर आपको डिस्क्रीट कैरेक्टरिस्टिक लाइक कल्चर को स्टडी करना है तो आपको उनसे उनसे जुड़ी हुई जो हिस्ट्री है उसको आपको रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। तो यही लिखा हुआ है, discrete characteristic like culture can be explained with the reconstruction of cultural histories. तो कल्चरल हिस्ट्रीज को आप रिकंस्ट्रक्ट करोगे, क्योंकि क्या है ना, इनके अकॉर्डिंग कल्चर एक प्रोसेस है, है ना। कल्चर जो है ये एक प्रोसेस है और कल्चर हमेशा से एक जैसा नहीं है। आज जो हमें कल्चर देखने को मिल रहा है वो हमेशा वैसा कल्चर नहीं था। पहले प्रिमिटिव कल्चर था, देन धीरे धीरे कल्चर जो है वो इवॉल्व हुआ है, चेंज हुआ है। देन हमें आज का प्रेजेंट कल्चर, जिसको हम सिविलाइजेशन भी बोल देते हैं लेमन टर्म्स में, वो हमें देखने को मिलता है। तो इनका यही बोलना था कि अगर आपको कल्चर को स्टडी करना है रियलिटी में, तो आपको उसके लिए उस कल्चर से जुड़ी हिस्ट्री को स्टडी करना पड़ेगा और उसको आपको रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करनी पड़ेगी, तभी आप उस कल्चर को पढ़ सकते हो। और इसी तरीके से आपको एक लॉ देना है, क्योंकि क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट थे ना, इन्होंने साइंटिफिक स्टडी ऑफ कल्चर की बात की थी। मतलब सिर्फ हवा में बातें नहीं करनी है, हमें साइंटिफिकली कल्चर को स्टडी करना है, एविडेंसेस के ऊपर बेस्ड हमें स्टडी करना है। तो आगे हम लोग देखेंगे कि ये लोग कंपैरेटिव मेथड का यूज़ करके या स्टेटिस्टिकल मेथड्स का यूज़ करके ये लोग कल्चर्स के बारे में स्टडी करते हैं। अब देखो अगेन, अगर हम लोग, मैं आपको बेसिक बता दूं कि जो क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट थे ना, इनका क्रिटिसिज्म भी होता है कि ये arm chair, armed chair anthropologist थे, मतलब ये लोगों ने फील्ड वर्क ज़्यादा नहीं किए, रादर जो, जो आपके सेकेंडरी डेटा होता था उस पर ये लोग रिलाई करते थे। सेकेंडरी डेटा क्या हो गया, मान के चलिए क्रिश्चियन मिशनरीज है, वो क्रिश्चियनिटी को प्रोपोगेट करने के लिए अलग-अलग ट्राइबल्स के पास जा रहे हैं और उनको क्रिश्चियनिटी के बारे में बता रहे हैं, तो वो जो भी डेटा वहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हैं या फिर जो भी हिस्टोरियंस डेटा रिकॉर्ड कर रहे हैं या जो ट्रैवलर्स है वो रिकॉर्ड कर रहे हैं वेरियस कल्चर्स के बारे में इंफॉर्मेशन, तो उसको ये लोग वहाँ से ले लेते थे क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट। फिर वहाँ से क्या करते थे, वो उस इंफॉर्मेशन को ये लोग एनालाइज करते थे और कंपेयर करते थे अलग-अलग कल्चर्स को, और उसके बेसिस पे उन्होंने ये थियरी दी थी Classicalevolutionism, मतलब कल्चर जो है वो इवॉल्व करता है, ठीक है, from primitive stage to more progressive stage. अब देखो इसमें एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या क्या है, तो आपको पता है EBTylor, LHMorgan, JamesFrazer. अब देखो एक्सियोम्स हम देखते हैं, एक्सियोम्स मतलब कुछ अजम्पशंस ये लोग लेके चले थे, क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट थे ये लोग, कुछ अजम्पशंस लेके चले थे, ये इन्होंने मान के चले थे। पहला अजम्पशन क्या है, पहला अजम्पशन है psychic unity of mankind. Psychic unity of mankind based on cultural parallel. अब देखो साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड का मतलब क्या होता है कि हर एक इंसान, हर एक ह्यूमन बीइंग एक ही तरीके से सोचता है। That means that each and every human being have similar mental makeup, है ना। हर एक इंसान एक ही तरीके से सोचता है, तो उसका दिमाग हमेशा, कोई भी एक सिचुएशन होगी उसका दिमाग हमेशा एक जैसा ही चलेगा। और ये उन्होंने किसके बेसिस पे प्रूव किया, कल्चरल पैरेलल्स के बेसिस पे प्रूव किया है ना इन्होंने एक्सियोम्स। कल्चरल पैरेलल क्या होता है, मतलब मान के चलिए ये ए लोकेशन है, ये बी लोकेशन है, यहाँ पे अगर कोई टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, बी लोकेशन पे भी सेम टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, ये दोनों लोकेशन एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, ना ही इनके बीच में कुछ रिलेशन है, पर तो भी आप देखो सेम टेक्नोलॉजी दोनों तरफ चल रही है, सेम कल्चर दोनों तरफ फॉलो हो रहा है, तो इसको बोला जाता है cultural parallel. Independently same culture दोनों जगह फॉलो हो रहा है एक ही तरीके का। अब देखिए इन्होंने दूसरी चीज क्या बोली, unilineal evolution of culture. Unilineal, इसको ब्रेक कीजिए, यूनी मतलब सिंगल, लीनियल मतलब लाइंस पे, तो सिंगल लाइन पे, एक ही लाइन पे अगर कल्चर इवॉल्व कर रहा है तो ये इन्होंने अजम्पशन मान के चले थे ये। अब वो एक ही लाइन क्या होगी तो वो हम आगे देखेंगे कि इन्होंने बोला कि सबसे जो प्रिमिटिव कल्चर है वो सेवेजरी पे था, सेवेजरी से देन आपका बार्बरिज्म आया, बार्बरिज्म से देन आपका फिर सिविलाइजेशन, जिसको आप अभी प्रेजेंट जो कल्चरल स्टेज बोलते हो। तो ये इन्होंने ऐसा बोला कि सिर्फ इन एक ही लाइन के अलोंग जो कल्चर है वो इवॉल्व होता है। तीसरी चीज क्या बोली इन्होंने, कल्चर कैन स्किप स्टेजेस। इसका मतलब क्या हुआ कि हो सकता है सेवेजरी से सीधा सिविलाइजेशन आ जाए, बार्बरिज्म वाला स्टेज ही नहीं आए, या फिर मतलब कल्चर जो है वो जरूरी नहीं है कि इन तीनों स्टेजेस से ही जाएगा, इन तीनों में से कोई सा बीच वाला स्टेज गायब भी हो सकता है। हो सकता है सेवेजरी से ना स्टार्ट होके वो बार्बरिज्म पे हो, फिर वो कल्चर सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ता चला जाए, तो ये भी हो सकता है। देयर आर कल्चरल सर्वाइवल्स, है ना, इनके हिसाब से कल्चरल सर्वाइवल्स होते हैं, और अगर आपने उन कल्चरल सर्वाइवल्स को स्टडी कर लिया तो उससे आप कल्चर पहले कैसा था वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। अब देखो कल्चरल सर्वाइवल का एग्जाम्पल दूं मैं आप लोगों को। जैसे देखो आपने देखा होगा कि ये आज के टाइम पे भी हम लोग जो ब्लेजर या कोट वगैरह पहनते हैं उसके पीछे ऐसा कट होता है। अब देखो पहले के टाइम पे तो उसका पर्पस क्या था कि हॉर्स राइडिंग करते थे तो उसके वजह से आप बैठने में आपको आसानी हो, पर आज के टाइम पे भी आप कोई भी कोट लोगे तो उसमें आपको ऐसा कट मिलेगा ही। तो अब इसका पर्पस अभी थोड़ी ना आपको हॉर्स राइडिंग करनी है वो कोट पहन के, पर तो भी वो चीज़ अभी सर्वाइव कर रही है ना, तो ये हमारे कल्चर का ही पार्ट है और सर्वाइवल मतलब ये अभी सर्वाइव कर रहा है ये चीज़। ऐसे ही आपने देखो हम लोग अपने घर पे ये मटके यूज़ करते हैं, अर्थन पॉट्स। अब अर्थन पॉट्स का कोई यूज़ थोड़ी है, क्योंकि आप खुद सोचो ना, मतलब आपके घर पे रेफ्रिजरेटर है, आप उसमें पानी ठंडा रख सकते हो, या आपके पास स्टील के बर्तन है, अभी स्टील के मटके है, स्टील की गगरी है आपके पास, है ना, स्टील के वेसल्स है, तो आप क्यों अभी भी ये मिट्टी के बर्तनों को यूज कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? क्योंकि ये भी कल्चर सर्वाइवल है, क्योंकि आपके कल्चर का पार्ट रहा है और कहीं ना कहीं ये सर्वाइव कर रहा है। देखो जिसकी यूटिलिटी ना होना वो चीज़ भी अगर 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 सर्वाइव कर रही है, आज के टाइम पे एग्जिस्ट करती है, तो वो भी कल्चर सर्वाइवल के एग्जाम्पल है। जैसे अब इसका इसका कोई पर्पस नहीं है यार, मतलब ये देने का, पर अभी तो भी आप ब्लेजर्स में देखोगे ये, वैसे इस पॉट के बिना भी आपका काम चल जाएगा, इसकी यूटिलिटी इतनी है नहीं आज के टाइम पे, पर तो भी यूज हो रहा है। सिमिलरली ये बीजना, ये बीजना देखा होगा आपने, इसको ऐसे आप मतलब इसको ऐसे आप घुमा सकते हो, मतलब ये ऐसा घूमता है, आप यहाँ से पकड़ोगे, पकड़ के इसको घुमाओगे तो ये हवा करता है। अब ये भी आपने देखा होगा काफ़ी सारे विलेजेस में यूज़ होता है। अब तो इलेक्ट्रिसिटी हर जगह है यार, ऑलमोस्ट रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन भी अब हम लोग काफ़ी हद तक हमने अचीव कर लिया है, पर तो भी आपने कई जगहों पे ये देखने को मिलेगा। तो ये क्या है, कल्चर सर्वाइवल का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये कुछ अजम्पशंस थे जो क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट मान के चलते थे। तो ये आप लोगों को लिखने हैं एग्जाम में ये, है ना। तो इनको कल्चर सर्वाइवल बोल दिया, कल्चर पैरेलल मैंने आपको बता ही दिया। अब देखो साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, सब लोग एक तरीके से सोचते हैं, इसीलिए दो अलग-अलग लोकेशन पे सेम कल्चर या similar kind of cultural elements हमें देखने को मिल रहे हैं। जैसे मान के चलिए आप ये फ-, अब उसमें उन्होंने इतना डिटेल में नहीं गए कि भाई एनवायरनमेंट भी तो सेम है, अगर फॉरेस्ट में ये ए लोकेशन है, बी लोकेशन भी फॉरेस्ट में, तो दोनों जगह ही तो आपको हैंड एक्स का यूज करना पड़ेगा ना। पर इस बार इस डिटेल में ये लोग नहीं गए, एनवायरनमेंट की कोई बात नहीं की इन्होंने। इन्होंने बस सिंपली बोला कि लोग एक ही तरीके से सोचते, साइकिक यूनिटी है मैनकाइंड की, इस वजह से कल्चरल पैरेलल हमें देखने को मिलते, और वही कल्चरल पैरेलल को उन्होंने एविडेंस के तौर पे बताया और इस थ्योरी के बारे में इन्होंने डिराइव किया। अब देखो हम लोग EBTylor पे चलते हैं। EBTylor जो है ना, ये सबसे प्रोमिनेंट एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, क्योंकि इन्हीं के वजह से Anthropology को एक अलग से एक डिसिप्लिन बनाया गया यूनिवर्सिटीज में। 1900 में आते आते Anthropology को एक अलग सब्जेक्ट के तौर पे पढ़ा जाने लगा कॉलेजेस में। अब देखो आपको क्या मेंशन करना है जो मैंने लिखा है यहाँ पे, इन हिज बुक। अब देखो EBTylor लिखना है, फिर आपको ऐसा बॉक्स बना देना है ताकि वो चीज़ हाईलाइट हो जाए। तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको आंसर राइटिंग का भी बताता चल रहा हूँ साथ में, आप ये सोच के चलना कि आपको इस तरीके से आंसर लिखना है। अब देखो in his work primitive culture underline कर दिया, इनकी बुक है प्रिमिटिव कल्चर 1871, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। He gave the concept of culture. तो EBTylor का कंट्रीब्यूशन आप देखोगे ना, तो ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कल्चर को डिफाइन किया था। इससे पहले हमारे पास कल्चर की कोई डेफिनेशन नहीं थी। इन्होंने एक होलिस्टिक कल्चर की डेफिनेशन दी, और अगर आप डेफिनेशन देखना चाहो तो ये लिखी हुई है कि culture is that complex whole which includes knowledge, belief, art, law, morals, custom and any other capabilities acquired by a man as a member of society. मतलब एक इंसान एक सोसाइटी का मेंबर होते हुए जो भी चीजें एक्वायर कर रहा है, चाहे वो नॉलेज हो, चाहे बिलीफ हो, चाहे आर्ट हो, लॉ हो, तो वो सब कल्चर है, है ना, वो सब एक हर एक चीज कल्चर का पार्ट है वो। अब देखो इन्होंने क्या बोला, he gave the concept of culture. As per him culture evolved from primitive stage and advanced to its peak of civilization. मतलब कल्चर हमेशा से सिविलाइजेशन नहीं था, या मतलब कल्चर हमेशा से ऐसा नहीं था। कल्चर अपनी एक प्रिमिटिव स्टेज पे रहेगा, देन धीरे धीरे वो इवॉल्व होगा, देन उसका जब क्लाइमेक्स आएगा, जब एकदम मतलब एक ये मान के चलो कि उससे ज्यादा कल्चर कुछ इवॉल्व ही नहीं हो सकता, तो उस फाइनल स्टेज को इन्होंने बोला कि सिविलाइजेशन।
और कल्चर प्रोग्रेसिवली आगे बढ़ता है, मतलब स्टेज बाय स्टेज। ऐसा नहीं है कि आज प्रिमिटिव कल्चर है तो कल एकदम सिविलाइजेशन आ गया, नहीं, कल्चर जो होगा वो ग्रेजुअली प्रोग्रेस करेगा धीरे धीरे। और आपको पता है इन्होंने ना हैप्पीनेस को भी कल्चर एवोल्यूशन के साथ जोड़ा। इनके अकॉर्डिंग पहले जब प्रिमिटिव कल्चर था तो सोसाइटी में हैप्पीनेस नहीं थी, पर जैसे जैसे कल्चर आपका इवॉल्व होता गया उसके साथ हैप्पीनेस भी बढ़ती गई लोगों की। मतलब बेसलेस था, उसका कुछ एविडेंस नहीं था, पर इन्होंने अब अजम्पशन दिया है, इनकी थियरी थी, देने को तो बोलने को तो आप कुछ भी बोल सकते हैं ना, तो वो तो थियरी थी। अब क्रिटिसिज्म ऑब्वियसली होंगे उसकी। अब देखो कल्चर सर्वाइवल की भी डेफिनेशन है, मैंने वैसे बता दिया आपको, पर आपको पढ़ना है तो एक बार आप पढ़ लो। सर्वाइवल या cultural, culture survival are those processes, customs, opinions, है ना, इवन आपके यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स भी आ जाते हैं, materialistic objects and so forth, which have been carried on by force of habit into a new state of society different from that in which they had their original home. आप देख रहे हो मतलब फोर्स ऑफ हैबिट के वजह से ये चीजें आगे आई है। अब मटके का क्या यूज है? मटका आप इसलिए यूज कर रहे हो ना क्योंकि आपके कल्चर में चला आ रहा है, हैबिट बन गई आपकी मटके का पानी पीने का, तो आप मटके का पानी पी रहे हो। या वो बीजना का यूज अभी क्यों हो रहा है, जबकि अब हर जगह इलेक्ट्रिसिटी है, फैन है, कूलर है, एसी है, पर तो भी आप वो क्यों हैंड फैन यूज कर रहे हो? क्योंकि वो एक फोर्स ऑफ हैबिट के तौर पे चला आ रहा है, आज के सोसाइटी में भी उसका आप उसको यूज कर रहे हो, है ना। तो ये क्या है, एक प्रूफ की तरह काम कर रहे हैं। मतलब पहले इससे आपको एक चीज पता चल रही है ना कि example of an older condition of culture, मतलब कि आपको एक चीज पता चल रही है कि यार पहले तो यार ये हैंड फैन बहुत यूज होते होंगे यार, अभी यूज हो रहे हैं, मतलब पहले से चलते आ रहे। तो पहले हर एक इंसान के घर पे फैन हुआ करता था, हैंड फैन, जो मैंने आपको ऊपर फोटो बताया था, हाथ से घुमाते थे बैठ के, है ना। तो आप इस तरीके से क्या है, अगर आप कल्चर सर्वाइवल्स को पढ़ रहे हो तो आप कल्चर को रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हो और आप आज के कल्चर को बेटर अंडरस्टैंड कर पाओगे, है ना। अब देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने वही अपना जो EBTylor है, इन्होंने ये एवोल्यूशन की स्कीम दी है। अब एवोल्यूशन की स्कीम क्या है, ये आपको टेबल बनाना है, ये चार्ट आपको बनाना है एग्जाम में। अब देखो इन्होंने क्या बोला कि पहले तो ये क्या है, स्टेज ऑफ एवोल्यूशन, टेक्नोलॉजी और रिलीजन। इन्होंने तीन कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे इन्होंने एवोल्यूशन को एक्सप्लेन किया है। ये इनकी स्कीम ऑफ एवोल्यूशन है, ये आपको लिखना ही है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो इन्होंने क्या बोला कि हर एक कल्चर पहले सेवेजरी में था, देन सेवेजरी से वो इवॉल्व हुआ, बार्बरिज्म की, बार्बरिज्म की स्टेज पे पहुंचा, देन बार्बरिज्म से फिर सिविलाइजेशन पे पहुंचा। तो ये इन्होंने स्टेज ऑफ एवोल्यूशन बताया है। अब देखो सेवेजरी को इन्होंने सबसे ज्यादा प्रिमिटिव लेवल पे रखा है, सबसे पुराना और सबसे सबसे लीस्ट मतलब सबसे सिंपल। अब देखो इसमें टेक्नोलॉजी क्या यूज होती थी, subsistence on wild animals and plants, तो स्टोन टूल्स का यूज करोगे आप ऑब्वियसली, ये टेक्नोलॉजी थी, स्टोन टूल्स का यूज करते थे और वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट्स को हंट करते थे और उस पर रिलाई करते थे। अब देखो उसके बाद क्या हुआ, फिर एग्रीकल्चर सब, उसके बाद फिर एग्रीकल्चर डेवलप हुआ, ये इवॉल्व हुए ये लोग, फिर एग्रीकल्चर करने लगे और विलेजेस का फॉर्मेशन हो गया। देन और डेवलप हुए तो राइटिंग स्क्रिप्ट आ गई। तो इन्होंने ऐसा रखा है, ये ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये इन्होंने खुद ने दिया है EBTylor ने, तो इसमें कुछ कर नहीं सकते यार। कई बार आपको आपको थोड़ा लग सकता है कि यार ऐसा ही क्यों है, राइटिंग को क्यों सिविलाइजेशन के टाइम पे रखा है, एग्रीकल्चर को यहाँ क्यों नहीं रखा, तो वो मैंने नहीं दिया है, वो EBTylor ने ही ऐसा बोला है। अब देखो वैसे ही रिलीजन को भी इन्होंने कल्चर से रिलेट किया है, मतलब जैसे जैसे कल्चर हमारा सेवेजरी से बार्बरिज्म में गया है वैसे वैसे रिलीजन भी इवॉल्व हुए। तो इनके अकॉर्डिंग EBTylor ने ही ये कंसेप्ट दिया था एनिमिज्म का। अब एनिमिज्म क्या होता है, सोल वर्शिप, मतलब आत्माओं को पूजना, सोल की वर्शिप करना, तो ये होता है एनिमिज्म। एनिमेटिज्म क्या होता है, किसी ऑब्जेक्ट को पूजना और ये मानना कि इस ऑब्जेक्ट के अंदर आत्मा रहती है, उस हिसाब से उस ऑब्जेक्ट को। एनिमेट मतलब क्या होता है, किसी चीज को, कोई ऑब्जेक्ट को आप पूज रहे हो, क्यों पूज रहे हो कि आपका मानना है कि इस ऑब्जेक्ट के अंदर आत्मा रहती है। एनिमिज्म में आप सिंपली सोल को पूजते हो, आत्मा, आप ये नहीं मानते कि आत्मा इसके अंदर है उसके अंदर है, आत्मा बस आपके हिसाब से आत्मा आपको दिखती नहीं है, बस आप उसको पूज लेते हो। अब नेचर वर्शिप क्या होता है, तो नेचर की वर्शिप करना। तो इनके अकॉर्डिंग जो रिलीजन है वो सेवेजरी में तीन स्टेजेस में इवॉल्व हुआ है। सेवेजरी के अंदर अगर आप देखोगे सिर्फ जो हमारा सबसे प्रिमिटिव कल्चरल स्टेज है, तो पहले एनिमिज्म था, फिर एनिमेटिज्म आया, देन नेचर वर्शिप आया, देन आप बार्बरिज्म के लेवल पे पहुंचे तब आपका पॉलीथिज्म। पॉलीथिज्म क्या है कि मतलब एक से ज्यादा भगवान में मानना, worshipping many gods, right. Then monotheism. Polytheism के बाद क्या हुआ, लोगों को लगा कि यार नहीं यार इतने सारे भगवान जरूर है, पर हो सकता है इन सारे भगवान के ऊपर एक भगवान हो और उनके अंडर ये सब आते हो, तो देन आपका मोनोथीज्म की तरफ आएगा, मतलब एक भगवान है और वो ही सबसे पावरफुल है। तो मोनोथीज्म मतलब सिर्फ एक भगवान को मानना और उनको पूजना। तो देखो इन्होंने क्या किया, स्टेज ऑफ एवोल्यूशन को टेक्नोलॉजी और रिलीजन से रिलेट करके इन्होंने बताया है, तो ये आपको लिखना है। क्रिटिसिज्म क्या है, there was no proper evidence that animism was the first religion. इन्होंने बोल तो दिया कि एनिमिज्म पहले रिलीजन है, पर उसको ये प्रूफ नहीं कर पाए क्योंकि उसका कोई सही एविडेंस नहीं था। आपको पता है इन्होंने क्या बोला था, एनिमिज्म क्यों इन्होंने बोला था कि यार एनिमिज्म सबसे पहला रिलीजन है, क्योंकि इनका मानना था कि लोग जो थे ना वो लाइफ और डेथ को के बारे में बहुत कंसर्न थे। मतलब उनके दिमाग में आया क्यूरियोसिटी थी कि यार हम जिंदा है फिर उसके बाद मर रहे, तो इसके पीछे रीजन क्या है। तब जाके ये सोल वाला कंसेप्ट ट्राइबल्स में आया था और इसी चीज को इन्होंने पॉइंट आउट करके बता दिया कि अब लोगों को प-, समझ में आने लगा कि एक दो दुनिया होती है, एक दुनिया जिसमें वो लोग रह रहे और एक दुनिया जो इंसान मरने के बाद जहाँ पे चला जाता है। तो वो इनका मानना था। उस हिसाब से इन्होंने, अ, EBTylor ने बोला कि वो लोग आत्माओं को पूजते क्योंकि उनका बिलीफ है सोल के तरफ, तो इसलिए उन्होंने एनिमिज्म को बोला कि पहला, पर इसका कोई खास एविडेंस मिला नहीं था, तो ये क्रिटिसिज्म हो गया। Then उसके बाद no proper correlation between each stage, मतलब ये जो स्टेजेस दी हुई है इनके बीच में कोई प्रॉपर कोरिलेशन नहीं एस्टेब्लिश कर पाए। मैंने बोला ना, आपको लगेगा ना कि यार एग्रीकल्चर को बारबरिज्म में क्यों रख दिया आपने, मतलब राइटिंग को नीचे, राइटिंग आपने क्यों सिविलाइजेशन में, राइटिंग को ही आपने टेक्नोलॉजी में पकड़ा, तो ये चीजें आप ये लोग प्रूफ नहीं कर पाए। अब चलो LHMorgan की तरफ चलते। LHMorgan लिखा आपने, LHMorgan की बहुत इंपॉर्टेंट बुक है एंशिएंट सोसाइटी, 1887 में जो इन्होंने लिखी थी। इसका एसेंस क्या है कि culture evolves in stages, culture जो है वो स्टेजेस में इवॉल्व करता है, which is same in every part of the world. मतलब यहाँ पे आप देख रहे हो यूनिवर्सल इवोल्यूशन की ये लोग बात कर रहे हैं, मतलब कल-, इव-, कल्चर हर एक जगह सेम स्टेजेस में इवॉल्व होता है, इन्होंने बोल दिया LHMorgan ने। Due to the operation of psychic unity of mankind, जो हमने एक्सियोम में पढ़ा था ना ऊपर अजम्पशन में, तो साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड जो था वो LHMorgan ने ही यूज किया था। ये कंसेप्ट मेरे ख्याल से किसी और ने दिया था, जीन बैप्टिस्ट थे या किसी ने दिया था, इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, पर इन्होंने इसको यूज किया और उन्होंने बोला कि हर जगह कल्चर सेम तरीके से इवॉल्व होता है क्योंकि हर एक इंसान एक ही तरह सोचता है, साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड है क्योंकि। अब देखो इन्होंने क्या किया, कंपैरेटिव मेथड का यूज करके इन्होंने ये इवोल्यूशन स्कीम दी। अब इनका भी इवोल्यूशन स्कीम आपको जानना जरूरी है। अब देखो 20 मार्क्स का क्वेश्चन है तो इनका भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। अब इसमें देखो आप, इसमें जैसे हम लोग देखें तो अब इसमें इन्होंने क्या किया, इन्होंने फर्दर उसको और ज़्यादा डिटेल आउट कर दिया टेबल को, जैसे पीरियड दिया, देन सब पीरियड, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी तो उन्होंने भी यूज़ की थी, देन मैरिज, किनशिप, और यहाँ पे पॉलिटी। देखो इतना स्पेस मिलता नहीं है एग्जाम में, तो अगर आप लिखना चाहें तो यहाँ पे पॉलिटी भी आप ऐड कर सकते हो। अब देखो हम लोग बात करें पीरियड में तो अगेन सेवेजरी से स्टार्टिंग होगी। अब इन्होंने सेवेजरी को फर्दर सब पीरियड में डिवाइड किया, क्योंकि सेवेजरी पीरियड है, उसको सब पीरियड में डिवाइड करोगे तो अपर मिडिल लोअर, मतलब लोअर से आप स्टार्ट करोगे। अब टेक्नोलॉजी क्या थी लोअर में, तो फिशिंग करते थे लोग, नट्स पे सर्वाइव करते थे, तो नट सबसिस्टेंस हो गया। देन मिडिल सेवेजरी में जाओगे तो फिशिंग एंड फायर है ना, मिडिल सेवेजरी में फिशिंग करने लगे लोग और फायर का इन्वेंशन हो गया।
देन अपर में जाओगे तो बो एंड एरो यूज होने लगे हंटिंग के लिए, बो एंड एरो उन्होंने बना लिए। देन, uh, इसी समय अगर आप मैरिजेस की बात करोगे तो प्रोमिस्कुअस मैरिज, प्रोमिस्कुअस मैरिज क्या होती है? मतलब रैंडम मेटिंग, मतलब एक, एक इंसान या एक मेल मल्टीपल फीमेल्स के साथ रिप्रोड्यूस कर सकता है, तो इसको बोला जाता है प्रोमिस्कुअस मैरिज। मतलब अभी का सिस्टम जो है ना कि हस्बैंड वाइफ, पहले ऐसा नहीं था, पहले ऐसा था कि एक मेल मल्टीपल फीमेल्स के साथ रिप्रोड्यूस कर सकता है, है ना, मेट कर सकता है। देन उसके बाद क्या हुआ, सेवेजरी के अंदर एक ग्रुप मैरिजेस आ गई। ग्रुप मैरिजेस में क्या हो गया कि एक इंसान मतलब एक से ज्यादा मेल एक से ज्यादा फीमेल के साथ रहने लगे। मतलब आप समझ रहे हो, मान के चलो कोई एक ग्रुप है, उस ग्रुप के अंदर तीन मेल है, तीन फीमेल है। अब ये ग्रुप मैरिज हो गई इनकी, मतलब ये मेल इस फीमेल के साथ भी रिप्रोड्यूस कर सकता है, दूसरी फीमेल के साथ भी, तीसरी के साथ भी, वैसे ही दूसरा मेल भी तीनों के साथ, तीसरा मेल भी तीनों के साथ। तो ये होती है ग्रुप मैरिज। इसमें एक हस्बैंड वाइफ नहीं है, मल्टीपल पार्टनर्स है इसके अंदर, और वो आपस में रिप्रोड्यूस करेंगे, साथ में वो लोग बाकी चीज़ें मतलब जो भी इनके टास्क होते हैं, चाहे इकोनॉमिक एक्टिविटी करनी हो या कुछ डोमेस्टिक कोर्स हो, जो भी हो, सब साथ में मिलके करते हैं ना। और इवन जो इनकी शादी से जो बच्चे होते हैं उसकी जो पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो भी आपस में शेयर होती है इन सब लोगों में। तो ये इन लोगों का, अ, ग्रुप मैरिज हमें देखने को मिली। अब उसके बाद क्या हुआ, देन आप बारबेरिज्म में आए। बारबेरिज्म में अगेन लोअर मिडिल अपर। अब लोअर में पोट्री डेवलप हो गई, अभी तक कहीं भी पोट्री की बात नहीं की इन्होंने, है ना, जेम्स ये फ्रेजर ने। देन आप ऊपर आए, सॉरी मॉर्गन ने। देन आप ऊपर आए तो domestication of plants and animal start हो गया मिडिल में, और अपर बारबेरिज्म में आपका आयन का इन्वेंशन हो गया। अब मैरिज की बात करें तो पेयरिंग, पेयरिंग मतलब वही जो हस्बैंड वाइफ जो अभी आज के टाइम पे एग्जिस्ट करता है। देन, uh, बारबेरिज्म हो गया। फिर बारबेरिज्म में अपर में आप देखोगे तो पॉलीगैमी। पॉलीगैमी मतलब क्या होता है? पॉलीगैमी मतलब एक मेल या फीमेल का मल्टीपल पार्टनर्स होना, मतलब एक से ज़्यादा शादी करना, उसको बोला जाता है पॉलीगैमी। देन उसके बाद आप सिविलाइजेशन वाली स्टेज पे आओगे तो सिविलाइजेशन में टेक्नोलॉजी, आपकी राइटिंग डेवलप हो गई, और मैरिज क्या, मोनोगेमी। तो आप देख रहे हो इन्होंने क्या बोला कि इन्होंने ऐसा बता दिया कि जो इवोल्यूशन हुआ है उसमें प्रोमिस्कुअस मैरिज सबसे प्रिमिटिव थी, कि आप किसी के साथ भी रैंडम मीटिंग कर रहे हो, मल्टीपल पार्टनर्स के साथ आप मीट कर रहे हो। देन धीरे धीरे ग्रुप मैरिज हुई, देन पेयरिंग हुई, देन पॉलीगैमी आई, देन मोनोगेमी। मोनोगेमी मतलब एक, एक ही पार्टनर होना, मतलब एक, एक मेल है तो उसका एक ही फीमेल पार्टनर होगा, इसको बोलते हैं मोनोगेमी। अब इनके हिसाब से मोनोगेमी सिविलाइजेशन में जाके आई है और इसको इन्होंने सबसे बेस्ट बताया है, मतलब इन्होंने बोला है कि पॉलीगेमी से बेटर इवॉल्व होके मोनोगेमी आई है। सिमिलरली किनशिप की बात करें तो किनशिप में पहले क्लासिफिकेटरी था, देन देन बारबरिज्म में भी क्लासिफिकेटरी था, सिविलाइजेशन में आके डिस्क्रिप्टिव किनशिप आया है। अभी ये पता है डिस्क्रिप्टिव और क्लासिफिकेटरी क्या है, ये जब आप लोग किनशिप चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग, उसमें टर्मिनोलॉजीज है ये किनशिप टर्मिनोलॉजीज। तो क्लासिफिकेट में आप इजीली ऐसे समझो कि जब भी क्लासिफिकेटरी किनशिप की बात आए तो इसका मतलब होता है कि आप अपने, ये किनशिप टर्मिनोलॉजी का मतलब होता है कि आप अपने किन्स को या अपने रिलेटिव्स को कैसे बुलाते हो। जैसे आपके मम्मी के भाई है आप उनको मामा बोल के बुलाओगे, आपके भाई है उनको आप भाई बोलोगे, बहन को बहन बोलोगे, या आपके जो मम्मी की बहन है उनको आप मौसी बोल के बुलाओगे। तो ये क्या है, किनशिप टर्मिनोलॉजी। आपने अपने रिलेटिव्स को कोई ना कोई नाम असाइन किए हुए हैं आपके फैमिली ने या आपकी सोसाइटी ने। अब देखो क्लासिफिकेटरी में क्या होता है, क्लासिफिकेटरी में आप डिटेल आउट नहीं करते इतना। जैसे आप इंग्लिश लैंग्वेज का एग्जाम्पल लो, अब आपके अगर पापा के जो भाई है, है ना, फादर्स ब्रदर, इनको इंग्लिश में क्या बोलोगे आप, अंकल। वैसे ही आपके मदर के जो भाई है, मदर्स ब्रदर, उनको भी आप अंकल बोल दोगे। तो ये होता है क्लासिफिकेटरी, मतलब इसमें आप कोई भी रिलेटिव हो, वो अगर अंकल है तो आप उनको अंकल ही बोल दे रहे हो। पर वही अगर आप डिस्क्रिप्टिव में जाओगे तो हिंदी लैंग्वेज में आप क्या करोगे, जैसे हिंदी का एग्जाम्पल लो, हिंदी में आप पापा के भाई को क्या बोलोगे, चाचा, और मम्मी के भाई को आप मामा बोल दोगे। तो ये क्या किया आपने, डिस्क्रिप्टिव, मतलब आपने थोड़ा और ज़्यादा डिस्क्राइब कर दिया रिलेशनशिप को। अब आप खुद सोचो ना, क्लासिफिकेटरी में आप इतना क्लियर क्लैरिटी नहीं दे रहे हो, पर डिस्क्रिप्टिव में आप क्लैरिटी दे रहे हो। तो इनके हिसाब से पहले क्लासिफिकेटरी सिस्टम होता था, मतलब सबको अंकल बोल दिया, देन बाद में जो कुछ खास रिलेटिव्स थे उनके लिए आपने अलग टर्म बना दिए, जैसे मामा, मौसी, चाची, है ना, ताऊ जी, पापा के बड़े भाई को ताऊ जी बोल दिया, छोटे भाई को चाचा बोल दिया। तो ये डिस्क्रिप्टिव में आ जाता है। तो किनशिप भी ऐसे इवॉल्व हुई है। तो इन्होंने कल्चर के साथ टेक्नोलॉजी, मैरिज, किनशिप, पॉलिटी। अब देखो पॉलिटी मैंने लिखा नहीं है, अगर आपको लिखना हो तो मतलब मैं बता देता हूँ, वैसे इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं क्योंकि इतना आपको स्पेस मिलेगा नहीं एग्जाम में। तो अगर आप पॉलिटी में देखना चाहोगे तो सबसे पहले प्रोमिस्कुअस बैंड्स थे, क्योंकि मैंने बताया ना प्रोमिस्कुअस मैरिज होती थी, मतलब एक इंसान मल्टीपल पार्टनर्स के साथ मीट कर सकता था, तो वो लोग वही बैंड में एग्जिस्ट करते थे। बैंड क्या होता है, तो बैंड यहाँ पे लिखा होगा, मैंने एक मिनट आपको बता देता हूँ, ये रहा है। Band is a small egalitarian kin based group of perhaps ten to fifty people, मतलब दस से पचास लोगों का एक ग्रुप होता है। वो लोग साथ में रहते, साथ में वो लोग कॉमन कुछ बिलीव्स होती है उनकी, कॉमन कल्चर होता है, और वो लोग साथ में हंट करते, साथ में सर रहते, है ना, बाकी एक्टिविटीज करते। तो वही बैंड, अब प्रोमिस्कुअस मैरिज मतलब जो लोग आपस में मल्टीपल टाइम मेट कर रहे हैं मल्टीपल पार्टनर्स के साथ, वो लोग सब लोग एक साथ आके साथ में रहने लगे।
है ना। तो ये, ये आपका ये हो गया अपना प्रोमिस्क्यूअस बैंड हो गया। देन उसके बाद आप ऊपर जाओगे तो मैट्रिसिप्स आते हैं, देन ट्राइब्स आती है, सबसे ऊपर आपके फिर स्टेट बन जाता है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये मैंने बस बता दिया, ये आपको कहीं भी नोट्स जो आप पढ़ोगे उनमें बेसिक में मिल जाएगा। अपन आगे चलते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। क्रिटिसिज्म की बात करें तो एथनोसेंट्रिक पॉइंट ऑफ व्यू उनका क्रिटिसिज्म है। एथनोसेंट्रिक पॉइंट ऑफ व्यू मतलब ये अपने कल्चर को सुप्रीम मान रहे हैं और बाकी कल्चर्स को बोल रहे हैं कि भाई ये कल्चर जो है वो प्रिमिटिव है, पुराने हैं। क्योंकि ये पता है विक्टोरियन एरा के एंथ्रोपोलॉजिस्ट है EBTylor और ये सब, क्योंकि विक्टोरियन एरा चल रहा था तो इनके हिसाब से विक्टोरियन सोसाइटी है वो सुप्रीम है, बाकी सोसाइटी जो है वो पुरानी है, प्रिमिटिव है, मतलब उनमें कहीं भी डेवलपमेंट नहीं है। इसलिए उन्होंने देखो बार्बरिज्म टर्म का यूज किया। बार्बरिज्म टर्म कितना अपने आप में एथनोसेंट्रिक टर्म है, तो ये इन्होंने क्रिटिसिज्म था इनका। Even Hawaiian society still use classificatory kinship. अगर आज के टाइम पे आप हवाइन सोसाइटी देखोगे तो उनके यहाँ क्लासिफिकेटरी किनशिप यूज होती है। इन्होंने क्या बोला कि पहले क्लासिफिकेटरी होती थी, फिर आज, आज जो सिविलाइजेशन है इसमें डिस्क्रिप्टिव यूज हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, ये एग्जेम्पशन है। हवाइन सोसाइटी में तो आज के टाइम पे भी लोग क्लासिफिकेटरी किनशिप सिस्टम ही यूज कर रहे हैं। और साथ में Aztecs use iron tools but they lack state organisation. अब देखो यहाँ पे आप देखोगे तो आयरन टूल्स का जब आप यूज करोगे तो यहाँ पे स्टेट बन जाने चाहिए थे, पर इनके टाइम पे एस्टेक्स के टाइम पे आयरन टूल्स तो यूज होते हैं आज के टाइम पे, पर ये लोगों के यहाँ पे स्टेट ऑर्गेनाइजेशन डेवलप नहीं हुए। तो ये आपको देख लिया आपने। अब अपन लास्ट आर्किटेक्ट जो लास्ट एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो है JamesFrazer, उनके बारे में देखते हैं। फिर आप JamesFrazer के बारे में लिखोगे, इनकी book golden bough, then methodology, arm chair anthropologist relied on secondary data collection, जो मैंने बोला आपको मिशनरीज वगैरह हिस्टोरियंस उनकी डेटा। अब देखो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने भी कल्चरल एवोल्यूशन को बताया है, पर इसमें उन्होंने कल्चर एवोल्यूशन को मैजिक, रिलीजन और साइंस से रिलेट किया है। कैसे? इन्होंने बोला कि जब पहले बार्बरिज्म था, जब सबसे पहले आपका सेवेजरी था, तो सेवेजरी में आपका मैजिक हुआ करता था, लोग मतलब मैजिक करते थे, मैजिक परफॉर्म करते थे। अब उसमें अगेन इरेशनल लॉज होते थे, जैसे कि law of contact, law of similarity. इसका मतलब क्या है? लॉ ऑफ कॉन्टैक्ट मतलब once in contact always in contact. मतलब आप किसी के, किसी का, जैसे आपने देखा होगा ना मूवीज वगैरह में कि किसी का आपको बुरा करना होता है, ब्लैक मैजिक करना होता है, तो उसके बाल या कोई भी रिमेन्स, नाखून, बाल उसको ले लिया जाता है और उस पर फिर टोटका किया जाता है, ब्लैक मैजिक। तो उससे जैसे ही आप उसके बाल से कुछ करते हो ना, उस बाल को जलाओगे तो वो इंसान भी जल जाएगा, मतलब ऐसा मूवीज में दिखाते हैं। तो ये लॉ ऑफ कॉन्टैक्ट, मतलब किसी इंसान की, की कॉन्टैक्ट में कुछ चीज़ थी और वो चीज़ को आपने उस इंसान से अलग भी कर लिया, पर तो भी वो चीज़ उस इंसान से जुड़ी हुई ही रहेगी, भले ही आपने उसको उससे अलग कर लिया है, जैसे कि बाल अलग कर लिए, नाखून उसका आपने ले लिया। वैसे ही लॉ ऑफ सिमिलैरिटी, तो ये बस आपको ऐसा मेंशन करना है, ज़रूरी नहीं है लिखना, ये मुझे मेरे पास पॉइंट्स थे तो मैंने लिख दिए थे।
अब देखो इन्होंने क्या बोला था कि magic is a bastard sister of science, EBTylor ने बोला है। मतलब मैजिक जो है वो साइंस का ही एक फॉर्म है, आगे जाके मैजिक ही साइंस में डेवलप होता है। अब देखो यहाँ पे प्रैक्टिशनर कौन होगा जो मैजिक को परफॉर्म करेगा, तो मैजिशियन इज प्रैक्टिशनर, ये आपको मेंशन करना है। देन आप ऊपर जाओगे रिलीजन के अंदर, बार्बरिज्म के अंदर, तो इसके अंदर क्या, realisation of limitedness of humans, submissive. अब देखो क्या हुआ, पहले ह्यूमंस मैजिक परफॉर्म करते थे तो उनको लगता था यार हम जादू से सब कुछ कर सकते हैं, किसी के लिए कुछ बुरा करना है तो उसके ऊपर काला जादू कर दो, ब्लैक मैजिक, उसका बुरा हो जाएगा। पर आगे जाके इनको लगा यार कि हमारा जो पावर है वो लिमिटेड है यार, मतलब आगे जाके इंसान ना बेबस हो गया, सबमिसिव हो गया। उनको लगा कि नहीं यार भाई हमसे ऊपर भी कोई एक सुपर नेचुरल बीइंग है जिसके पास पावर है। तो इसलिए क्या किया इन्होंने, फिर इन्होंने, इन्होंने बोला कि यार मैजिक के अपने लिमिटेशन है। अब जैसे मान के चलो बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा, या फ्लड आ गया, ड्रॉट आ गया, तो इनको लगा यार ये तो हम मैजिक से कंट्रोल नहीं कर पा रहे, रोक नहीं पा रहे इस चीज़ को, तो ज़रूर कोई एक सुपर नेचुरल बीइंग है जो ज़्यादा पावरफुल है और जो हमारे ऊपर बैठा हुआ है। तब जाके प्रीस्ट की ओरिजिन हुई और प्रीस्ट ने, प्रीस्ट एक इंटरमीडिएरी की तरह आए और ये वर्शिप करवाने लगे सुपर नेचुरल बीइंग की। ऐसा इन्होंने बोला कि रिलीजन, मैजिक से रिलीजन डेवलप हो गया। देन रिलीजन से फिर आपकी साइंस आई, और साइंस में क्या हुआ, manipulation of nature by rational laws. इसमें क्या हुआ, लोग जो है वो नेचर को मैनिपुलेट करना सीख गए, किसकी मदद से, रैशनल लॉज की मदद से, क्योंकि साइंस डेवलप हुई तो लॉज डेवलप हो गए। तो इन्होंने क्या बोला कि साइंस जो है वो सिविलाइजेशन में आके डेवलप हुई है, रिलीजन जो है वो बार्बरिज्म में था, मैजिक जो था वो सबसे प्रिमिटिव, जब सेवेजरी स्टेज थी तब था। तो ये इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया। अब देखो क्रिटिसिज्म की बात करें, as per Malinowski Trobriand Islanders were rational to magic exist along with rational task to increase agriculture production as a anxiety buster. तो देखो मेलिन, जो ब्रोनिस्लो मेलिनोस्की है, इन्होंने क्रिटिसिज्म किया इनका कि इन्होंने क्या बोला था कि मैजिक जो है आपका वो प्रिमिटिव स्टेज पे होता है और इरेशनल चीज़ें होती है इसमें। पर मेलिनोस्की ने बोला कि मैंने भाई ट्रोबिरियंड आइलैंडर्स को स्टडी किया, एक लोकेशन है ट्रोबिरियंड आइलैंड, वहाँ पे जो भी ट्राइब्स रहती है उनको ट्रोबिरियंड आइलैंडर्स बोलते हैं। तो वहाँ पे मैंने स्टडी किया भाई, वहाँ पे लोग मैजिक भी परफॉर्म करते हैं और वहाँ पे लोग टेक्नोलॉजी को भी मानते हैं, मतलब वहाँ पे वो लोग साइंस का भी यूज़ करके प्रोडक्शन को बढ़ाने के बारे में सोचते हैं। ऐसा नहीं है कि सब कुछ वो लोग सिर्फ मैजिक पे डिपेंड कर रहे हैं तो वो इरेशनल हो गए, नहीं भाई, वहाँ के लोग भी रैशनल है और वो लोग मैजिक को भी यूज़ करते हैं और रैशनल टास्क भी परफॉर्म करते हैं ताकि उनके प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके एग्रीकल्चर के। मैजिक को वो एक एंजाइटी बस्टर की तरह यूज़ करते हैं, मतलब टेंशन होता है यार कि फसल अच्छी होगी कि नहीं होगी या कुछ और डर होता है तो उसको ओवरकम करने के लिए वो लोग मैजिक का यूज़ करते हैं। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि जहाँ पे मैजिक है वहाँ पे सब इरेशनल ही होगा।
अब देखो, in reality magic, religion, science coexist not in stages. अब रियल में आपको भी पता है यार कि आज के टाइम पे भी आप देखोगे तो कई जगहों पे ब्लैक मैजिक अभी भी होता है, है ना, रिलीजन भी अभी एग्जिस्ट कर रहा है और साइंस तो है ही। तो ज़रूरी नहीं है कि ये स्टेज बाय स्टेज ही हो, मतलब पहले मैजिक हो फिर मैजिक खत्म हो जाएगा, रिलीजन आ जाएगा, देन रिलीजन हटेगा तो फिर साइंस आएगा। नहीं भाई, ये तीनों साथ में भी एग्जिस्ट करते। तो ये इनका क्रिटिसिज्म हो गया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोगों ने Classicalevolutionism को देख लिया है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और अगर आप लोगों को, आप लोग चाहते हैं कि मैं बाकी के वीडियोस भी, बाकी के लेक्चर्स भी लेके आऊँ, बाकी थियरीज को कवर करते हुए, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, लाइक भी कर देना अगर पसंद आए वीडियो तो, ताकि मुझे एक मोटिवेशन मिले आगे के लिए। और अगर आपको मज़ा नहीं आए तो भी आप कमेंट करके बता देना, कुछ इशू लगे आपको कुछ भी। So thanks for watching friends, bye bye, take care.